सुप्रभात दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। और आज वो दिन आ गया जिसके लिए हम लोग प्रतीक्षारत थे। मतलब कहने का मतलब काफ़ी दिनों से ये अनाउंसमेंट हो रहा था कि आप लोगों को संस्कृत की क्लासेस उपलब्ध होने वाली हैं आपके अपने चैनल पे। तो आज ये पर्टिकुलर उन बच्चों के लिए है जो आगामी अभी उनका जुलाई में जिनका सीटेट लगा हुआ है। तो हमने और अमरदीप सर ने मिलकर ये सोचा कि चलो उन बच्चों के लिए हम लोग हिंदी के अलावा संस्कृत की क्लासेस भी लेके आए, क्योंकि संस्कृत में क्या है कि मैटर नहीं जिनको उपलब्ध है वो इस कोचिंग के माध्यम से या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से संस्कृत जो समझना चाहें, पढ़ना चाहें तो वो भी पढ़ सकते हैं। ठीक, ये बैच जो है या जो ये क्लासेस हैं ये रहेंगी आपके सीटेट के लिए इम्पोर्टेंट हैं, आगामी जो जुलाई में होने वाला है। यूपी टेट के लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि व्याकरण आती है, जितना भी संस्कृत है वो व्याकरण साहित्य वो सब उसमें आता है। तो हम लोग आज हम लोगों का प्रयास ये रहेगा कि हम लोग स्टार्ट करें संस्कृत, और ये आज हम लोगों की पहली क्लास है। सबसे पहले मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन दे दूं। मेरा नाम आनंद श्रीवास्तव है और संस्कृत से ही हमारी पीएचडी चल रही है, नेट क्वालिफाइड हैं। और आप लोगों के लिए संस्कृत के लिए जितना योगदान हो सकता है हमसे वो मैं पूरा देने की कोशिश करूंगा। Basically UP TET, C TET आगे अगर बच्चे बढ़ें, बच्चे की रिक्वायरमेंट बढ़ी, पढ़ने का उनको ऐसा लगा कि ये चीज़ें भी कवर की जाएं, तो हम लोग और भी चीज़ें लेके आएंगे, जैसे tgt, pgt का कोर्स हुआ या उसके कुछ ऐसे चीज़ें हुई, ऐसे प्रकरण हुए जो मान लो ज़्यादा पूछे जाते हैं, कुछ ऐसे टर्म्स हुए, कुछ ऐसे उनके क्या बोलते हैं हम लोग उनको शॉर्ट कट शॉर्टकट फॉर्म पे कुछ चीज़ें बताना है ना, तो वो चीज़ हम लोग आपस में मिलजुल के वो चीज़ों को मैनेज करेंगे, पढ़ेंगे। तो ये बेटा संस्कृत के जितने भी संस्कृतानुरागी हैं, संस्कृत पढ़ने के इच्छुक छात्र हैं, छात्र एवं छात्राएं जो भी हैं, तो उन लोगों का आपको AD SMART CLASSES परिवार आप लोगों का स्वागत करता है। और हम लोग बेसिकली जो सीटेट और यूपी टेट के बच्चे हैं उनको ध्यान में रखते हुए आज से हम लोग स्टार्ट करते हैं आपकी अपनी क्लास, संस्कृत की क्लास। तो संस्कृत की क्लास में बेटा देखो, जो हमारा सीटेट है और यूपी टेट, सीटेट और यूपी टेट, पहले डिफरेंस समझ लो कि संस्कृत का क्या क्राइटेरिया है सीटेट और यूपी टेट में प्रश्नों को पूछने का। तो आज देखो हम लोगों की इंट्रोडक्शन वाली क्लास है।
ठीक? इंट्रोडक्शन वाली क्लास है तो इसमें हम लोग ये समझ लेंगे कि संस्कृत कहाँ से क्या, कितना, कैसे, ये सारी चीज़ें। देखो बेटा, जो हमारा सीटेट है, जो सीटेट वाले बच्चे हैं, वो अब ध्यान दें कि जो हमारा सीटेट है, वो बेटा कैसे क्या इसकी प्रश्न की प्रकृति होती है, प्रश्न पूछने का क्या क्राइटेरिया होता है, प्रश्न की जो हमारी संस्कृत की विषय वस्तु है, वो कैसे डिवाइड होती है। तो देखो, ये सबको पता होगा कि भैया ये तीस मार्क्स के क्वेश्चन इसमें आते हैं मतलब तीस क्वेश्चंस आते हैं, ठीक? और तीस क्वेश्चंस में ये दो जगह डिवाइड होते हैं, पंद्रह नंबर की पेडोगॉजी पूछी जाती है, ठीक? और फिफ्टीन मार्क्स का आपको क्या पूछा जाता है? फिफ्टीन क्वेश्चंस आपके रहते हैं किससे? आपके संस्कृत सब्जेक्ट से रिलेटेड, ठीक? अब इस संस्कृत सब्जेक्ट में क्या होता है बेटा? आपका ग्रामर पोर्शन भी होता है और इसके बाद आपका लिटरेचर भी होता है है ना? तो कहने का, अब यूपी टेट में क्या है? यूपी टेट क्या करता है भैया? दो तीन क्वेश्चन तो पेडागोजी के दे देता है, बाकी सत्ताईस से अट्ठाईस क्वेश्चन वो क्या रखता है? ग्रामर या साहित्य से, ग्रामर प्लस लिटरेचर के जोड़ देता है, मतलब व्याकरण और साहित्य से पूरे क्वेश्चन दे देता है। तो अगर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सीटेट वालों को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि जुलाई में ही पेपर लगा हुआ है, तो हम लोग कुछ दिन इसकी व्याकरण जल्दी से निपटा लेंगे और फिर पेडागोजी पढ़ लेंगे थोड़ी बहुत, ठीक। पेडागोजी में क्या करेंगे, एक दो दिन हम हम आप लोगों को रिवीजन करवा देंगे जो पी वाई क्यूज हैं, मतलब जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनमें जो पेडागोजी आई हुई है उसमें वो ऑप्शन क्यों सही है, वो क्यों गलत है, ऐसे करके जब हम लोग चर्चा करेंगे तो हम लोग उस पर अच्छा कर सकेंगे कि ऐसा ये इसका ये क्यों हुआ, उसका ये आंसर क्यों हुआ, ठीक। पेडागोजी आप लोग जितने भी बच्चे हैं बी एड बी टी सी किए हुए हैं उन्होंने पेडागोजी पढ़ी होगी। तो जो संस्कृत में पूछी जाती है, तो देखो यहाँ पर जो प्रकृति है संस्कृत पूछने की, क्वेश्चन आपके किस भाषा में रहेंगे? संस्कृत भाषा में ही रहेंगे, ठीक। क्वेश्चन आपके संस्कृत भाषा में ही रहेंगे। तो अब हम लोग देख लेते हैं, यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा, ठीक। आगे देखो हम लोग देख लेते हैं, देखो जो संस्कृत शब्द है, जो हमारा ये संस्कृत भाषा, जो संस्कृत शब्द है, ये कैसे बना? तो यहाँ पर अगर हम इसकी चर्चा करें तो सबसे पहले भाई जिसको हम पढ़ने जा रहे हैं, जिस भाषा को पढ़ने जा रहे हैं, तो देखो संस्कृत क्या है कि संस्कृत, जहाँ तक मेरा मानना है कि संस्कृत पढ़ाने से पहले, संस्कृत पढ़ने से पहले हम लोगों को जो हमारी आ, क्या बोलते हैं, हम लोगों का जो एक उद्देश्य होता है ना, या हम लोगों की एक चीज़ें ये होती हैं, एक सिस्टम होता है जैसे जिसको बोलते हैं ना। तो संस्कृत पढ़ने और पढ़ाने का हमारा तो ये तरीका है कि भाई हम लोग अगर अपने विषय को स्टार्ट कर रहे हैं तो हम लोग मंगलाचरण से स्टार्ट करें, है ना। क्योंकि जब हम किसी कार्य को प्रारंभ करते हैं तो कार्य के प्रारंभ किस लिए किया जाता है, उसको, उस पर कोई विघ्न ना आए, है ना, वो हमारा सुचारू रूप से चलता रहे, तो और बच्चों का भी उसमें भला हो, तो उसके लिए हम लोग एक सिस्टमेटिक ढंग से अपनी संस्कृत को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके लिए मंगलाचरण से इस प्रस्तुति करेंगे, ठीक। और ये मंगलाचरण हमारा लघु सिद्धांत कौमुदी जो बच्चे पढ़ते हैं ग्रेजुएशन में और पीजी में, लघु सिद्धांत कौमुदी उसका है, ठीक। क्या है उसका मंगलाचरण है भाई साहब? नत्वा सरस्वती देवीम, पहले लिख लेते हैं। देखो ये मंगलाचरण है, क्या है? नत्वा सरस्वतीम देवीम शुद्धाम गुण्याम करोम्यहम पाणिनीय प्रवेशाय लघु सिद्धांत कौमुदीम। लघु सिद्धांत कौमुदी क्या है कि जो हमारा व्याकरण शास्त्र है उसका पहले तो प्रक्रिया ग्रंथ, कौमुदी ग्रंथ, इनकी रचना हुई सबसे पहले अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी के बाद उस पर वार्तिक लिखे गए, ठीक। वार्तिक के बाद महाभाष्य लिखा गया, उसके बाद प्रक्रिया ग्रंथ, कौमुदी ग्रंथ आए कि जिनसे बच्चों को समझने में आसानी हो। तो हम लोगों को पूरी कौमुदी नहीं पढ़नी है, लेकिन व्याकरण पढ़ने के लिए हम लोगों को कुछ कौमुदी का भाग जैसे संधि हो गया, समास हैं, ये सब हमें संज्ञाएं हैं, ये सब हमें किसके थ्रू पढ़नी है? तो जैसा हमारा व्याकरणिक ग्रंथ है लघु सिद्धांत कौमुदी, तो यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं। आगे हम लोग चलते हैं तो देखो अब हम आते हैं अपनी संस्कृत भाषा में। तो बेटा संस्कृत जो शब्द है, संस्कृत शब्द हमारा कैसे बना? तो बेटा यहाँ पर सम उपसर्ग पूर्वक क्री धातु और त प्रत्यय लग के हमारा संस्कृत शब्द बना, ठीक। क्या शब्द बना? संस्कृत। अगर कोई पूछे कि संस्कृत शब्द, देखो इसका उच्चारण दोनों प्रकार से किया जाता है, आप किया जा सकता है, आप संस्कृत भी बोल सकते हो और संस्कृत भी बोल सकते हो, ठीक। सदर्न पार्ट में जो लोग हैं संस्कृत ही उच्चारण करते हैं, क्या बोलते हैं? संस्कृत। मतलब आप संस्कृत बोल सकते हो, संस्कृत भी बोल सकते हो, क्योंकि जब हम इसी को इंग्लिश में लिखते हैं तो क्या लिख देते हैं यहाँ पर, एन बनाते हैं तो संस्कृत हो गई, है ना। और इसी को अगर हम जैसा ये मूल रूप है तो सम उपसर्ग लगा है तो म का उच्चारण हम ना से नहीं करेंगे तो संस्कृत होगा। बोलने को आप फ्री हो, कुछ भी बोल सकते हो, संस्कृत या संस्कृत। इसके बाद हम लोग आते हैं कि सम हमारा क्या है, उपसर्ग है, क्री हमारी धातु है और त हमारा बेटा क्या है, प्रत्यय है। यही तो व्याकरण है। व्याकरण में क्या है भाई, उपसर्ग, धातु, प्रत्यय, है ना, पद, ये सारी चीजें, जो जो चीजें हैं, अगर यही हम सब सब कुछ पढ़ेंगे वो सब हमारा किसमें आएगा, व्याकरण में आएगा। उपसर्ग संस्कृत में बाईस बताए गए, धातुओं को दस गणों में रखा गया, ठीक, दस गण बताए गए, गणपाठ। इसके बाद प्रत्यय हो गए। तो जब प्रत्यय वगैरह आप लोगों को डिटेल में पढ़ाएंगे तब उसमें बताया जाएगा कृदंत हो गए, तद्धितांत हो गए, तिगंत प्रत्यय हो गए, स्त्री प्रत्यय हो गए, सुप हो गए, है ना, ये सारे प्रकीर्ण विकर्ण प्रत्यय हो गए। तो ये सब बेटा प्रत्ययों में आ जाते हैं। बेसिक सी चीज ये समझो कि भाई साहब जो संस्कृत शब्द है उसमें हमारा उपसर्ग सम लगा है, क्री धातु लगी है, ता प्रत्यय लगा है, तो अब बोल दो भैया फिर आधा सा कहाँ से आ गया, क्योंकि सम का जो हमारा ये माँ है मकार, ये हमारा अनुस्वार में पहुंच जाएगा, क्री हुआ और इसके बाद ये ता यहाँ पर, क्योंकि जो हमारा आधा का है ये हमारा किससे हट जाएगा, ठीक। तो ये देखो लशक को तद्धिते से हमारे आधे का का लोप हो जाएगा। देखो एक बार हम डिटेल कर दें कैसे बना, ठीक। तो देखो सम, क्री और कृत जो ता प्रत्यय है इसका जो ये देखो ऐसे लिखा है ना, तो ये जो ता प्रत्यय है तो यहां पर क्या है कि इस का का व्याकरण शास्त्र में कोई भी प्रक्रिया हम बिना आ, अपने मन से नहीं करेंगे। मतलब व्याकरण शास्त्र की कोई भी प्रक्रिया है वो महर्षि पाणिनि की अष्टाध्यायी के अकॉर्डिंग ही होगी, मतलब उसका कुछ ना कुछ नियम होगा। यहां तक कि जब हम लोग ज्वाइंट करके चीजों को पढ़ते हैं उसका भी एक सूत्र है कि हम इसके थ्रू इसको ज्वाइन करके पढ़ेंगे। तो यहां पर बेटा लसक तद्धिते सूत्र है जो हमें ये बताता है कि ला, श और कु, ये अगर अतद्धित प्रत्यय के उसमें लगे हों, अतद्धिते मतलब प्रत्यय तद्धित ना हो, जैसे त प्रत्यय है ये तद्धित नहीं है, अतद्धित है, कृत प्रत्यय है, कृदंत है, तो हम क्या करेंगे, कृत प्रत्यय लगा है इस वजह से कु का मतलब हुआ का वर्ग।
कु का मतलब क्या हुआ? का वर्ग। का वर्ग में हमारा का, खा, गा, घा और इंगा, ये सब आ जाते हैं, ठीक? तो बेटा यहाँ क्या हो जाएगा कि इनका हम लोप कर देंगे तो भैया इनका लोप हो गया, अब बचा क्या? सम, क्री और त, है ना? अब ये देखो जो मकार था ये अनुस्वार में चला गया तो समकृत हो गया। अब यहाँ पर हो जाएगा सुट का आगम हो जाता है। किसका आगम होता है बेटा? सुट का आगम होता है और सुट का आगम कहाँ होता है? धातु के पहले। सुट का आगम कहाँ होगा? धातु के पहले, जहाँ जो भी हमारे मकारांत हैं उनमें सुट का आगम इसमें किसमें हो जाएगा? धातु के पहले। तो आप ऐसे कर दो, सम ऐसे कर दो, ठीक? सम आप, सम आपने ऐसे लिखा, इसके बाद सुट का आगम कर दिया भाई। इसके बाद आपने क्या किया? क्री और त। अब देखो ये जो सुट है इसमें टा की हलंत्यम सहित संज्ञा हो जाएगी। एक एक डिटेल में समझ लो, हलंत्यम सहित संज्ञा हो जाएगी। तो भैया टा हट गया, सु बचा। सु में ऊ की उपदेशे अजनुनासिकित से, जो ऊ है उसकी उपदेश अजनुनासिकित से संज्ञा हो जाएगी। तो ये भी हट गया, ऊ भी हट गया, बचा क्या हमारे पास? आधा सा बचा। तो ये संस क्री और त। तो बेटा ऐसे करके संस्कृत शब्द बन गया, ठीक। प्रक्रिया हमने पूरी बता दी है, वैसे ये आउट आप लोगों के सिलेबस में नहीं है, मतलब है इतना डिटेल में जाना, लेकिन अब जब बात आ गई है, आज इंट्रोडक्शन क्लास है, संस्कृत को हम क्यों अधूरा छोड़ें, है ना। तो ऐसा क्यों बना, सुट का आगम हुआ, इसके बाद टा की हलंत्यम से संज्ञा हो गई, ऊ की उपदेश जनुनासिक से संज्ञा हो गई, हलंतिक सा बचा, सम हमारा पहले से था संस्कृत, तो ऐसे करके हमारा ये बच गया। कोई पूछे भैया संस्कृत शब्द में कौन सा उपसर्ग है, तो आपका आंसर हो जाएगा सम उपसर्ग है। इसके बाद कौन सी धातु है, क्री धातु है, कौन सा प्रत्यय लगा है, त प्रत्यय लगा है, ठीक। किसका आगम हुआ, तो सुट का आगम हुआ। चार क्वेश्चन तो ऐसे ही बन गए, बन गए कि नहीं बन गए? तो ऐसे करके संस्कृत शब्द हमारा बना। इसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट में, अब व्याकरण जैसे देख लेते हैं। व्याकरण हम लोगों को पढ़नी है, कुछ दिन आप लोगों को पेडोगॉजी पढ़ा दी जाएगी, क्योंकि पेडोगॉजी भी मस्ट इंपॉर्टेंट है सीटेट के हिसाब से, ठीक। तो सीटेट में पेडोगॉजी पंद्रह नंबर का सिलेबस कवर करती है, तो पंद्रह नंबर जो है कवर करने का मतलब है कि उसको हम लोग, आप लोगों को पेडोगॉजी जरूर देखेंगे, ठीक। तो उसको किसी दिन जिस दिन पढ़ाया जाएगा उसके एक दिन पहले बता दिया जाएगा कि कल की क्लास पेडोगॉजी की रहेगी। आगे देखो व्याकरण शब्द है, व्याकरण शब्द भी देखो भाई कोई भी शब्द है वो उपसर्ग प्रत्यय धातुओं के योग से ही मिलके बना है, है ना। तो अब यहाँ पर क्या शब्द है, तो वी हमारा उपसर्ग है, आंग उपसर्ग लगा है, क्री धातु इसमें भी लगी है, और बेटा ल्युट प्रत्यय लगा है। कौन सा प्रत्यय लगा है? ल्युट प्रत्यय लगा है।
ल्युट प्रत्यय में हमारा हुआ क्या कि देखो इसको एक बार समझ लेते हैं। वी, आंग, क्री और ल्युट। तो देखो वी, आंग, इसमें जो इंगा है इसकी हलंत्यम से इत संज्ञा कर दो, ठीक। यहां पर टा की हलंत्यम से इत संज्ञा हो जाएगी। हलंत्यम इसलिए देखो जो अंत्य हल होता है उसकी इत संज्ञा करने के लिए हलंत्यम सूत्र ही आएगा, यहां पर दूसरा कोई सूत्र नहीं लगेगा। हलंत्यम सूत्र लग गया तो यहां पर वी, आ, क्री और बेटा ये क्या बचा, ल्यू। अब यहां पर ला की लसक को तद्धिते से हो जाएगी, हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? लसक को तद्धिते, ला शाकु आ तद्धिते, क्योंकि हमारा ल्युट प्रत्यय भी तद्धित नहीं है, अतद्धित है, इस वजह से लसक तद्धिते लग जाएगा। और लसक तद्धिते कहता है कि ला, शा और कु वर्ग इनकी इत संज्ञा कर दो, तस्य लोपा से लोप कर दो, ठीक। केवल यू बचा। अब देखो वी, आ, क्री और ल्युट। अब देखो आपने देखा वी और आ, ई और आ मिलके क्या हो जाता है, तो ई के बाद अगर कोई असमान स्वर आए, तो अभी आपने हिंदी की क्लास में पढ़ा कि ई के बाद कोई असमान स्वर आए तो ई का या हो जाता है यण संधि से। तो देखो यहां ऐसे हो जाएगा ना, वी और आ, क्री और यू. यहां पर देखो ई का या हो जाएगा तो ये वा तो आधा रहेगा, ई का आ हो गया तो व्या। अब ये इतना तो बन गया री और यू, ठीक। अब देखो यहां पर क्या हो जाएगा, री अब ये जो री है और यू, तो यू में आता है एक युवोर नाको सूत्र आता है। कौन सा आता है? युवोर नाको। युवोर नाको ये कहता है कि भैया यू अगर है, यू का अन या अण हो जाता है, ठीक, अन या अण हो जाता है। इसके बाद अगर उ है वु तो अक हो जाता है, ठीक। यू और वु, तो यू का अन या अण हो जाएगा, वु का अक हो जाएगा। यहां पर हमारे पास यू है तो यू का बेटा अन या अण कर दो, री है इस वजह से अण कर दो यहां पर, ठीक। री है तो यहां पर क्या कर देंगे हम लोग, अण कर देंगे। अच्छा अण कर दिया भाई साहब। अब देखो व्या, अब ये री, री है ना, री के बाद अगर कोई असमान स्वर आता है तो आपने क्या पढ़ा, री के बाद कोई असमान स्वर आ रहा है, आ ई के बाद अगर री आ रही है तो देखो इसका हो जाएगा री का रा आदेश और अर हो जाएगा, है ना। तो क्री और री के बाद अण आ रहा है तो री का क्या आदेश हो जाएगा, अर आदेश। तो ये देख लो, हमारा हो गया यहाँ पर व्या का। अब ये देखो यहाँ पर अर आदेश हो जाएगा, अण हो गया। अब देखो का में आ जोड़ दो, ठीक, तो व्या का में आ जोड़ दिया, का हो गया, रा में आ जोड़ दो, रा हो गया, व्याकरण शब्द बन गया। तो बेटा कहने का मतलब ये है कि जो व्याकरण शब्द है उसमें भी हमारा यहाँ से ऐसे करके डिटेल में, मतलब ये समझो कि कितनी, मतलब कितना सिस्टमैटिक चीज है कि एक शब्द को कैसे बना और उसकी प्रक्रिया कैसी है। व्याकरण तो हम बोल दिए, अब व्याकरण में देख लो प्रक्रिया ये है, है ना, कि कैसे क्या बना, सारी संधियां सब कुछ जो है इसमें हो गया कि भैया ये उपसर्ग, ये प्रत्यय और इन चीजों का विधान किया गया। अब क्वेश्चन पूछ क्या सकता है कि व्याकरण शब्द में किस किन उपसर्गों का प्रयोग किया गया, तो व्याकरण में वी और आंग उपसर्ग का प्रयोग किया गया। कौन सी धातु है, क्री धातु है, कौन सा प्रत्यय है, लुट प्रत्यय है। याद जरूर रखना, इसमें अण बच रहा है अंत में, इस वजह से यहां पर लुट प्रत्यय है, ठीक। और जैसे कारक शब्द आपने पढ़ा होगा, कारक, कारक, तो बेटा देखो यहां पर अक बच रहा है, अक दिखाना, तो यहां पर अब ऐसा कोई प्रत्यय होगा जिसमें उ बचता हो, क्योंकि यू का अन होता है, वु का अक हो जाता है, तभी आपने अड़ुल प्रत्यय सुना होगा, है ना। जिन बच्चों ने पढ़ रखा है प्रत्यय वगैरह उनको समझ में आ रहा होगा कि प्रत्यय इन पे क्या क्या बचेगा। बाकी जब हम क्लास पढ़ाएंगे तो उसमें और बता देंगे डिटेल में। तो कारक में अड़ुल प्रत्यय हो गया, क्री धातु हो गई, ठीक। ऐसे ही बेटा यहाँ व्याकरण शब्द बन गया। तो देखो आज हम लोगों की इंट्रो क्लास थी और इंट्रो क्लास इंट्रो क्लास में हम लोग ये समझे कि संस्कृत में सीटेट में क्या आएगा, ये सभी को पता है, बाकी जो दे रहे हैं कोई पेपर। लेकिन अब हम लोगों की आज स्टार्टिंग थी, हम लोग आप लोग बताइएगा जो सीटेट वाले बच्चे हैं, इसके बाद हम लोग कल से व्याकरण स्टार्ट करते हैं और व्याकरण में हम लोग थोड़ा स्पीड में पढ़ेंगे, चौदह महेश्वर सूत्रों को पढ़ेंगे, किनकी क्या संज्ञा होती है वो पढ़ लेंगे, ठीक। इसके बाद इसमें भी हम संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे और एक एक क्लास में मज़ा आएगी आप लोगों को पढ़ने में। जरूर जुड़े रहिएगा आप लोग संस्कृत की क्लासेस में, हिंदी के साथ साथ आप लोग संस्कृत की क्लासेस भले आधे घंटे की रहेंगी, लेकिन उनमें आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मैटर प्रोवाइड कराने की कोशिश की जाएगी, ठीक। तो कल हम लोग मिलते हैं, कल डायरेक्ट अपन लोग क्लास में मिलते हैं और क्लास की स्टार्टिंग करते हैं। तो कल हम लोग प्रयास ये करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को संस्कृत का व्याकरण पोर्शन कवर करवा दें। इसके बाद दो चार पाँच दिन आप लोगों को पेडागॉजी पढ़ा दी जाए, जिससे आप लोगों को संस्कृत में कुछ आ, मिल सके, भला हो सके। चलो बेटा फिर कल मिलते हैं हम लोग कल की क्लास में। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, प्रसन्न रहिए।